दोस्तों, अगर आप भारतीय स्टेट बैंक में online account open करना चाहते हैं और आप ये सोच रहे हैं कि पता नहीं हमें debit card मिलेगा या फिर नहीं, या फिर debit card लेने के लिए कहीं ब्रांच तो नहीं जाना पड़ेगा, passbook कैसे मिलेगा, cheque book कैसे मिलेगा, तो आज के इस वीडियो में हम इसी डाउट को क्लियर करने वाले हैं। क्योंकि अकाउंट कैसे ओपन करते हैं, कैसे internetbanking एक्टिवेट करते हैं, ये सब वीडियो तो मैंने डाल दी है, आप लोग देख सकते हो चैनल पर जाकर कि sbi का online account हम घर बैठे कैसे ओपन करेंगे। लेकिन अभी देख लेते हैं कि आपके जो मन में डाउट है इस अकाउंट को लेकर, वो सब क्लियर कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर online account open की। तो आपको बता दें कि online account YONO SBI application के ज़रिए आप फ्री में खोल सकते हो। किसी भी तरीके की मिनिमम बैलेंस रखना नहीं है। sbi का अकाउंट जो है जीरो बैलेंस भी ओपन होता है, मतलब ये नहीं है कि आपको पैसे रखने हैं। जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करेंगे, वीडियो केवाईसी होगी, उसी वक्त आपको एसएमएस के द्वारा आपको मिल जाएगा आपका अकाउंट नंबर। साथ ही साथ आप जो है अकाउंट ओपन करते हुए ही जो पासवर्ड बनाएंगे वही आपका internetbanking का पासवर्ड होगा और टेम्परेरी यूज़र नेम आपको मिल जाएगा, जहां पर आप उस यूज़र नेम और अपने द्वारा दिए गए पासवर्ड का यूज़ करके आप जो है internetbanking का भी इस्तेमाल घर बैठे कर सकते हो। इसका सीधा मतलब हुआ कि अकाउंट ओपन आपने कर लिया तो internetbanking भी आपके पास है, debit card की ज़रूरत नहीं है। अब बात कर लेते हैं debit card की। तो चूंकि debit card की ज़रूरत वहाँ पड़ती है जहाँ पर लोग internetbanking इस्तेमाल करते हैं या फिर पैसे की लेन देन करना है और internetbanking एक्टिवेट करना है तो debit card लगता है। लेकिन online account में debit card जो है आपको नहीं लगता है internetbanking के लिए। टेम्प्रोरी यूज़र नेम मिलता है आपके मोबाइल नंबर पे और पासवर्ड तो आप खुद बनाते हो, उस पासवर्ड को डाल के आप लॉगिन करेंगे। लेकिन अगर पैसा से, अगर खाते से पैसा निकालना है debit card के ज़रिए, उस स्थिति में क्या होगा? तो अगर आप अकाउंट ओपन कर लेते हो, वीडियो केवाईसी हो जाती है, आपका अकाउंट चालू हो जाता है, मतलब वीडियो केवाईसी के बाद अगले 24 घंटे के अंदर आपका अकाउंट ऑपरेटेड है, तो आपका अकाउंट जब चलने लगता है तो फिर आप उसमें पैसे की लेन देन तो कर सकते हो। निकासी के लिए debit card आपको मिल जाता है फ्री में, कहीं से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो चूंकि internetbanking आपके पास है, yono sbi में लॉगिन करिए और वहां से आप debit card के लिए अप्लाई भी कर सकते हो, लेकिन ज़रूरी उसकी नहीं है। आपके एड्रेस पे 8 से 10 दिन के अंदर आपको एक debit card मिल जाएगा। कौन सा debit card होगा? तो आपको मिलेगा sbi का जो है RuPay debit card, RuPay classic debit card. जी हाँ, रुपे क्लासिक debit card मिलेगी। अगर हम इसकी चार्ज की बात कर लेते हैं तो ऐसे तो आपको पहली बार फ्री में मिलेगा, लेकिन इसका जो एनुअल मेंटेनेंस चार्ज होगा वो एक सौ पच्चीस रुपया प्लस जीएसटी, मतलब डेढ़ सौ के आसपास का, एक सौ चालीस बयालीस के आसपास समझ के चलिए। तो ये आपको एनुअल चार्ज इस debit card पर आपके खाते से कटेंगे, ठीक है। तो ये हो गया debit card की डिटेल्स। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर passbook की कि आपको passbook कैसे मिलेगा। तो जी हाँ, जब आप अकाउंट ओपन करेंगे तो वहाँ पर ही लिखा हुआ होता है कि आपको जो है passbook रिक्वेस्ट के बाद ही मिलेगी। इसमें passbook आपके एड्रेस पे भेजी नहीं जाएगी।
आपको ब्रांच जाना है, जिस ब्रांच में आपने खाता खोला ऑनलाइन, तो उसमें ब्रांच सेलेक्ट करना होता है, नज़दीकी ब्रांच आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो उस ब्रांच में जाइए, वहाँ पर एक फॉर्म फिलअप करके दीजिए ब्रांच मैनेजर को, तो फिर आपको जो है वो passbook इशू कर देंगे। तो फिर इस तरीके से आपके पास passbook आ गई, debit card आ गया। अब बारी आ जाती है cheque book की, तो cheque book भी आपको ब्रांच से ही जाके लेना होता है रिक्वेस्ट डालने के बाद, क्योंकि online account जब ओपन करते हैं उसमें passbook और जो आपका cheque book होता है वो आपके एड्रेस पे ऐसे ही नहीं आ जाता है debit card की तरह। Welcome kit मिलेगा आपको SBI की तरफ से, लेकिन उसमें debit card या फिर जो भी कह लीजिए debit card, passbook, chequebook नहीं होगा। वो ऐसे ही कागजात कुछ होंगे SBI के जिसमें आपका अकाउंट नंबर वगैरह लिखा होगा, लेकिन debit card अलग से आएगी, वो ऑटोमेटिक आती है और passbook जो है आप रिक्वेस्ट करेंगे तब जाके आपको मिलेगी। बाकी फीचर्स या फैसिलिटी की बात करें तो किसी भी तरीके की कमी नहीं है। अगर आप ब्रांच जाके अकाउंट ओपन करवाते हैं ना, वहाँ पर जितनी फैसिलिटी आपको मिलती है ना, उतना ही फैसिलिटी आपको online account में भी मिल जाता है। तो अगर सारा फैसिलिटी आपको यहाँ पर ही मिल रहा है तो फिर ब्रांच जाने की क्या ज़रूरत है। और ऐसे भी अगर आप ब्रांच चले जाते हो ना, तो बहुत सारे SBI के ब्रांच में जो है आपको कहेंगे कि 2000 से कम में खाता नहीं खुलेगा, 1000 का इंश्योरेंस करवाना ज़रूरी है, लेकिन ये सब कुछ ज़रूरी नहीं है। तो बहुत से लोगों का जो है ऐसे में SBI ने इंश्योरेंस स्टार्ट कर दिया है, जनरल इंश्योरेंस हज़ार रुपया हर साल देना है, हर साल देना है, मैच्योरिटी पे कुछ मिलता नहीं है। तो यहाँ से आप लोग जो है हमारे चैनल पर जाएंगे ना, तो SBI के जनरल इंश्योरेंस और अकाउंट ब्रांच जाके खुलवाने में क्या-क्या दिक्कत होता है वो सब हमने डाल दिया है डिटेल्स में, जो भी है वो आप लोगों के सामने है, तो आप लोग उसे देख ले सकते हो। अगर ब्रांच जाना है तो फिर पहले देख लो कि क्या-क्या परेशानी होने वाली है, बाकी ऑनलाइन में क्या-क्या फैसिलिटी फीचर मिलने वाली है, परेशानी कुछ होने वाला है नहीं, तो बेहतर होगा कि आप घर बैठे ही अकाउंट ओपन कर लीजिए। कैसे ओपन करते हैं वो तो हमने बता दिया है, लेकिन मुझे ये लगता है कि upi की जहाँ तक बात है, internetbanking, I M P S, N E F T, जो भी फैसिलिटी आपको मिलती है, एफ डी वगैरह पे इंटरेस्ट वगैरह, या फिर जो भी सेविंग अकाउंट पे इंटरेस्ट मिलती है, वो सब आपको ऐसे ही मिलेगा online account में जैसे ऑफलाइन अकाउंट में मिलता है, ठीक है। बाकी कोई चेंजेस नहीं है, बस बात ज़्यादा तो हमें लगता है कि ब्रांच जाके ही नुकसान है, क्योंकि दो हज़ार रुपये वहाँ पे ज़बरदस्ती मांग लेते हैं बहुत सारे ब्रांच, और बहुत में नहीं भी मांगते हैं, ज़रूरी नहीं है देना है, जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन हो जाती है। तो मुझे उम्मीद है कि हमने आपके जो भी डाउट थे वो क्लियर कर दिया है। बाकी रहा अगर केवाईसी के लिए डीबीटी लिंक की बात, तो डीबीटी लिंक तो आप ब्रांच से ही करेंगे किसी भी बैंक में, और कुछ बैंक है जो कि घर बैठे देते हैं फैसिलिटी, बाकी मैक्सिमम बैंक नहीं देते हैं, तो उसके लिए तो ब्रांच जाना होगा। बाकी सारी फैसिलिटीज़ आपको घर पे मिल जाएंगी। yono sbi use करिए, इंस्टॉल करिए और उसके बाद आप अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपके सारे डाउट को हमने यहाँ पे कवर किया होगा। चूँकि यह सवाल हमने इसलिए लिए हैं कि बहुत से लोग पूछ रहे थे कि passbook मिलेगा नहीं, debit card मिलेगा तो कौन सा क्या चार्जेस होंगी, तो इसलिए हमने इसको कवर कर लिया है। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, कोई भी सवाल है आपके मन में तो वो आप लिखेंगे कमेंट सेक्शन में, रिप्लाई करेंगे या फिर डेडिकेटेड वीडियो आपको मिल जाएगी। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.